केंद्रिये और दक्षणी अमेरिका के वर्षावनों में जैसे ही सांज ढलती है, जंगल एक राथ्रिकालीन सिंफनी में बदल जाता है। ठलता सूरज एक ऐसा समय लाता है जब प्रचाया नाचती हैं और दिखने और ना दिखने के बीच की रेखा धुंदली हो जाती है। लाल आँखों वाला पेड़ मेंधक इस धुंदली रोशनी में निकलता है। यह एक ऐसा जीव है जो वर्षावन के जीवन की ताल के लिए पूरी तरह से अनुकूलित है। इन उभैचरों को उनकी शांदार रंगत और चौकाने वाली लाल आँखों के साथ देखना बेहद आकरशक है। जैसे ही रात होती है, वे अपने विशेश शिकृत पंजों का उपयोग करते हैं, जो बड़े होते हैं और चिप-चिपी सतह के साथ आते हैं। ये मेंधक को फुर्ती से पत्यों के बीच पकड़ने और घूमने में मदद करते हैं, जो शिकारियों से बचने और खाने के लिए शिकार करने में एक महत्वपूर्ण हुनर है। जब प्रजनन का मौसम आता है, तो नर लाल आँखों वाले पेड मेंधक के पास एक अलग तरीका होता है। वे एक अनूठी संचार विधिका उपयोग करते हैं, जिसे कमपन न कहा जाता है। पत्तियों और शाखाओं से चिपके रहते हुए, मेंधक अपने शरीर को तेजी से बढ़ा कर सूक्ष्म लेकिन प्रभावी कमपन पैदा करते हैं। ये कमप कमपी पौधों की सामगरी के माध्यम से यात्रा करती है। आसपास के संभाविद साथियों तक पहुँचती है, बिना शिकारी का ध्यान आकरशित किये। लाल आखों वाले ट्री फ्रॉग की आवाज तब उत्पन्न होती है, जब फेफ़णों से हवा गले में स्थित कंठ से गुजरती है। इस आवाज को कंठ के नीचे स्थित लचीली त्वच्चा की जिल्लियों द्वारा बढ़ाया जाता है। ये प्रतिध्वनित वायू थेले मेंधक को अपनी आवाज लंबी दूरी तक पहुँचाने और यहां तक की जल्मगन होने पर भी ध्वनी उत्पन्न करने में सक्षम बनाते हैं। लाल आँखों वाले पेड मेंधकों का एक अद्भुत पहलू उनके अंडों की रक्षा की प्रणाली है। आमतोर पर अंडे चार से पांच दिनों के बार टैड़ पोल में बदल जाते हैं। हालां की जब एक शिकारी धमकी देता है, तो अंडे खुद प्रतिक्रिया करने की ख्षमता रखते हैं। शिकारियों से आने वाले कमपन या रासायनिक संकेतों का पता लगा कर अंडे समय से पहले फूट सकते हैं। ये स्वयम संचालित प्रक्रिया निकलते हुए टैड़ पोल को भागने का एक अहम मौका देती है, जिससे उनकी जीवन प्रत्याशा काफी बढ़ जाती है। इस समय के दौरान जो लगभग 6 से 9 सपताह तक चलता है, वे काया प्लट से गुजरते हैं, धीरे धीरे अंग विकसित करते हैं और अपनी पोंच को अवशोशित करते हैं, इससे पहले कि वे अपने वयसक रूप में परिवर्तित हों। लाल आंखों वाला पेड मेंधक जो परिपक्वता तक पहुँचने में लगभग 2 साल लेता है और जंगल में इसकी आयू लगभग 5 साल होती है। यहाद दिन बिताता है घने जाडियों में छुपकर, उर्जा बचाता है, आराम करता है और प्रतीक्षा करता है जब तक रात फिर से उन्हें जीवन में नहीं बुला लेती। उन्हें जीवन नहीं करते हैं